नमस्कार and welcome to the Gyani Gurukul. कुछ सालों पहले घाना के पूर्व प्रेसिडेंट नक्रूमा ने एक किताब लिखी थी Neo colonialism पर। उस किताब का नाम था neo colonialism last stage of imperialism. इसमें उन्होंने समझाया था कि कैसे नया उपनिवेशवाद कार्य करता है। उन्होंने देशों को दो प्रकार का कहा था, एक डेवलपिंग कंट्री जिन्हें पेरिफेरी स्टेट कहा था और एक डेवलप्ड विकसित देश जिन्हें कोर नेशंस कहा था। कोर नेशंस अपनी सहूलियत के अनुसार इन पेरिफेरी नेशंस को कार्य सौंपते हैं। कोर नेशंस जैसे कि अमेरिका, ब्रिटेन, चाइना और पेरिफेरी नेशंस में भारत, वियतनाम, फिलीपींस, अफ्रीका के कई देश, बांग्लादेश। कुछ वक्त पहले जब इसरो के एक समारोह में नासा की रिसर्च लेबोरेटरी के कुछ साइंटिस्ट इंडिया विजिट करने आए थे, इसरो चीफ उन्हें chandrayaan 3 के विषय में समझा रहे थे। वे उन्हें बता रहे थे कि इसमें हमने कौन कौन सी टेक्नोलॉजीज इस्तेमाल की हैं, किस तरीके से हमारा प्रोजेक्ट काम करेगा, क्या वहाँ पे ऑब्जेक्ट रहेंगे, क्या इसके ओरिएंटेशंस रहेंगे। वे सभी साइंटिस्ट बहुत खुश दिखे और साथ ही साथ बड़े प्रभावित थे। हाल ही में एक साक्षात्कार में इसरो चीफ ने बताया कि किस तरीके से साइंटिस्ट तारीफ कर रहे थे और वे स्तब्ध थे। वे कह रहे थे कि हमारे पास इस पर कहने के लिए कुछ भी नहीं है। बड़ी बात यह नहीं थी कि इसरो ने उन्हें इतना प्रभावित किया, बड़ी बात यह थी कि उन्होंने यह कहा कि हमें आप अपनी टेक्नोलॉजीज बेच दीजिए। अक्सर विकसित और सामर्थ्यवान देश अपनी सहूलियत के अनुसार छोटे देशों में निवेश करते हैं। जब कभी वहाँ विज्ञान या प्रौद्योगिकी में कोई विकास होता है, उनके वैज्ञानिकों को वो खरीदने का प्रयास करते हैं। यही चीज़ नासा के साइंटिस्ट इसरो के साथ करना चाहते हैं। नासा का सालाना बजट 20 अरब डॉलर से भी अधिक होता है, जबकि भारत में इसरो का बजट केवल 2 अरब डॉलर है। इसके बावजूद विश्व भर में इसरो बड़ा नाम कमा रही है। इसका कारण है कि हमारा वैज्ञानिक पहुंच। इसरो के chandrayaan 3 की सफलता हमारे साइंटिफिक अचीवमेंट्स को दिखाती है। यह दर्शाती है कि किस तरीके से भारतीय आगे बढ़ रहे हैं विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में। नासा जैसी बड़ी स्पेस एजेंसी जिस कार्य को करने के लिए कई हज़ार करोड़ रुपए खर्च कर देती है, वहीं इसरो कुछ सौ करोड़ रुपए में उसे अचीव कर लेती है। और यही बात नासा के साइंटिस्टों को बहुत शानदार लगी। इसी टेक्नोलॉजी के ट्रांसफ़र की बात कर रहे थे नासा के साइंटिस्ट इसरो को। इसरो अपने फ्रूगल अप्रोच के लिए जाना जाता है, मतलब कम पैसे में शानदार काम करने का। इलॉन मस्क ने भी यह बात कही है कि अगर हम चाहते हैं कि अंतरिक्ष यात्रा सफल हो, उसके लिए हमें सबसे पहला कार्य करना पड़ेगा कि जो कॉस्ट होती है अंतरिक्ष यात्रियों के लिए, अंतरिक्ष यात्रा के लिए, उसे कम करना होगा। और अगर एफिशिएंसी की मानी जाए, मतलब सबसे कम पैसों में सबसे शानदार काम करने का, तो वह भारत की इसरो कर रही है। इसरो चीफ ने अभी इस बारे में कुछ भी नहीं कहा कि क्या हम अपनी टेक्नोलॉजी अमेरिका को बेचेंगे या नहीं। भारत इस विचारधारा का नहीं रहा कि हम अपनी टेक्नोलॉजी कहीं बेचें। हम अक्सर लोगों की मदद के लिए, दूसरे देशों की मदद के लिए उसे फ्री में दे देते हैं। अफ्रीका के कई देशों के लिए हमने यह कार्य किया है। आप सभी को याद होगा, जैसे हमारा आधार है, यूपीआई है, यह सब पब्लिक गुड में आता है, इसके ओपन सोर्स कर दिए गए हैं जो भी कोड्स होते हैं। अमेरिका का एक इतिहास रहता है, वह अक्सर विज्ञान के क्षेत्र में कार्य करने वाले वैज्ञानिकों को दूसरे देश के जो होते हैं उन्हें खरीदने का प्रयास करता है, फिर चाहे वे रशिया के हों। कई रूसी वैज्ञानिक नासा में हैं, कई जर्मनी के नाजी वैज्ञानिक नासा में कार्य कर रहे हैं। खैर, यह चीज़ भारत में तो अमेरिका करने में सक्सेसफुल नहीं रहेगा, चाहे होमी जहांगीर भाभा के समय की बात हो या फिर नंबी नारायण जी के समय की बात हो। इसरो के साइंटिस्ट भारत का मान और गौरव है।